हाई दोस्तों मैं ब्रिजेश कुमार मुचाफिर और मेरे दोस्त ओमकार पटेल जी है आज हम लोग एक वीडियोग्राफिय में स्टूटिंग करने जा रहे हैं साधी विवाव वाला तो आप कुछ बोलना चाहेंगे किधर जा रहे हैं कौन गाउं में जा रहे हैं कुछ ना जा रहा है रास्ता बहुत ही यूनिक टाइप का है गंभीर है कहली एक घंगोर जंगल की तरह रास्ता है इधर कोई भी ना जाए हम लोग दुनिया के मंगल ग्रह के आदमी है जो इस रास्ते में जा रहे हैं वरना प्रित्वी से तो कोई नहीं जाएगा पूरा तरफ सुखा ही सुखा पड़ा है देखिए कहीं भी हर याली देखने नहीं मिलेगा कि यह देखिए पीड़ पौधो पत्तों की तलास में है कि कुछ भी कहिए वीलेज तो वीलेज होता है सांती बहुत जादे होती है कि गाओं के महलों में सांती नहीं मिलेगी वहां तो सब लड़ते कटते प्रेंगे लेकिन ऐसे जंगल में जब आप निकल जाएंगे तो बहुत ही अच्छा सांती आपको मिलेगा इससनों से कैसे बाते करें वैं जब रचलती है तो यह लहार रहा यह ? ये प्रद्ता कुछ लहर आ रहा है तो लगता है जैसे कि हम से बाते कर रहहे हैं इस ये लाल कलर का पता निए फ्यूल है क्या चीज़ है कि आप लोग कमेंट में बताइएगा एक किस चीज़ का फूल है क्या है तो देखिए जाना तो था बाइक से लेकिन पैदल इसलिए जा रहे हैं वीडियो बनाना था वड़ा गाउं को दिखाना था इसलिए हम लोग सुचे थोड़ा पैदल ही चल लिया जाएं वैसे पैदल बहुत चलना चाहिए सिहत के लिए अच्छा होता है दादा जी कहते थे पहले के लोग बहुत ज्यादा पैदल चलते थे हपतो गाड़ी मोटर बोलोरो इसकार्पियो से लोग चलना चाहते हैं लेकिन पैदल भी ठीक है कोई दिक्कत नहीं है कि मौका ज्यादे मिलता कहा है गाओं में आने का देखिए तुमा उठ रहा है यह तुमा इसलिए उठ रहा है क्योंकि यहां महुगा बिनने का टाइम आ गया है तो लोग खेत को साफ कर लेते हैं कि महुगा गिरे तो उठाते बनेगा और पता चलेगा इस टाइब का है कि रास्ता यही है कि पेड़ ही पेड़ है हवा भी चल रही है जाते हैं लोग औ, फिर गवी है, यह वा गया है नखीनेगा practical फिर शानी , कि अम्हेन के खिछने आगे हैँ, व्हें कि तो इस बूख आप से पिलाएंगे और वीडियो में उनको भी लाने का परियास करेंगे, क्लों के लोग है तो आप लोग ज्यादा उम्मीद मत कीजेगा कि वह दिखेंगे वीडियो में एक बार बोला जाएगा यदि वह मान जाते हैं तो ठीक है नहीं मानेंगे तो फिर एक सिम्पल सा वीडियो रहेगा वावु एक मिनट एक यह देखिए और का बीनों मुझा बिनके जा रहे हो देखिए बालक सर्मा गया और यहीं गाउं की विशेष्टा है लोग सर्मा जाते हैं बड़ी ध्यान से देखते हैं यदि आप सालों बाद आएंगे यहां तो ऐसे को पता रहता है कि हम लोग से इस्टार हैं हम लोग तो बस वही जानते हैं जो आसमान में इस्टार दिखता है तारा है और देखिए हवा चल रहा है और पत्ते भी हिल रहे हैं तो देखिए ठकान विल्गोल नहीं हो रहा है विसलिब्स आपलों नहीं जानते हमें जो सफर का माजा लेते रहते हैं ऐसा नहीं है कि स्वश्शारों में मजा नहीं आता है बहुत मजा जाता है लेकिन गाओं में भी मजा आता है भाई ठीक है सहरों में एसी वाला हवा मिलता है गाउं में तो नैचूरल हवा है